ट्रिपल तलाग की पिटीशनर इशरत जहाँ बीजेपी में शामिल, कहां उनको सपोर्ट करूँंगी जिन्होंने मेरी मदद की ट्रिपल तलाग पर सुप्रीम कोर्प में पिटीशन दायर करने वाली पांच महिलाओं में से एक इसरत जहाँ ने बीजेपी जवाइन कर ली है इश्रत एक बार में तीन तलाक का खुल कर विरोध करने वाली महिलाओं में से एक हैं उन्होंने कोलकाता में बीजेपी का दामन थामा बाद में मीडिया से कहा जिन लोगों ने मुझे सपोर्ट किया है मैं उनकी मदद करने का भरोसा दिलाती हूँ बता दे कि सुप्रीम कोर्ट एक बार में तीन तलाक यानी तलाक विद्दत को गैर कानूनी ठहरा चुका है अब केंद्र सरकार इस पर कानून ला रही है ये बिल लोग सभा में पास भी हो चुका है बीजेपी ने भी की पुष्टी विस्ट बंगाल स्टेट बीजेपी के जनरल सेक्रेटरी सायंतन बासो ने इश्रत जहां के बीजेपी में शामिल होने की पुष्टी की सायंतन ने न्यूज एजेंसी से कहा इश्रत जहां ने हावडा में हमारी पार्टी जवाइन की है बीजेपी की स्टेट यूनित इश्रत को कुछ दिनों में सम्मानित करेगी इश्रत को उनके पती ने 2014 में फोन पर दुबई से तलाक दिया था लंबी जंग लड़ी है इश्रत ने इश्रत जहांने एक बार में तीन तलाक पर रोप के लिए लंबी जंग लड़ी वो इस मामले को लेकर सुप्रीम कोर्प जाने वाली महिलाओं में से एक है इश्रत ने शनिवार को कोलकाता में बीजेपी हेड़ ग्वार्टर जाकर पार्टी जवाइन की इस मौके पर बीजेपी महिला मोर्चा की प्रेसिडेंट लोकेट चटर जी भी मौजूद थी इश्रत ने कहा ट्रिपल तलाग के मामले में पार्टी को सपोर्ट करती रहूंगी बीजेपी महिला मोर्चा की प्रेसिडेंट लोकेट चटर जी ने कहा इश्रत इस वक्त फाइनेंशियल क्राइसिस से गुजर रही है हम केंद्र सरकार से अपील करेंगे कि वो उनकी मदद करे लोकेट ने आरोप लगाया कि वेस्ट बंगाल की मम्ता बनरजी सरकार ने इश्रत की कोई मदद नहीं की जबकि उन्होंने एक बहुत बड़ा आंदोलन चलाया खुद को महफूज नहीं मानती इश्रत एक अंग्रेजी अखबार से बातचीत में इश्रत ने कहा कि प्रिपल तलाग पर सुप्रीम कोर्ब के फैसले के बाद भी वो खुद को महफूज महसूस नहीं करती उन्होंने कहा कि बकरीद भी उन्होंने अकेले ही मनाई वो हावडा जिले के नंदो गोश रोड पर एक मकान में रहती है इश्रत के मुताबिक इद पर कोई उन्हें मुबार कबाद देने के लिए नहीं आया इश्रत ने कहा कि उनका बिजली कनेक्शन पहले काट दिया गया था लेकिन सुप्रीम कोर्ब के फैसले के बाद इसे फिर जोड दिया गया है जहां ने कहा कि उनके कुछ रिष्टेदार चाहते थे कि वो किस वापस ले लें कुछ लोगों ने धमकिया भी दी ज्यादा से ज्यादा मुस्लिम महिलाओं को पॉलिटिक्स में आना चाहिए स्वामी इश्रत के बीजेपी ज्वाइन करने पर पार्टी के सीनियर लीडर सुब्रमन्यम स्वामी ने कहा कि ज्यादा से ज्यादा मुस्लिम महिलाओं को पॉलिटिक्स ज्वाइन करनी चाहिए स्वामी ने कहा इश्रत एक निदर महिला है और वो एक राइट कौज के लिए खड़ी है उनकी हिम्मत दिखाती है कि वो भारतिय महिला हैं हम उनका बीजेपी में स्वागत करते हैं हम ज्यादा से ज्यादा उन मुसलिम महिलाओं को पॉलिटिक्स में देखना चाहते हैं जो खुद को भारत और उसके इतिहास का हिस्सा मानती हों स्वामी ने ये भी कहा कि बीजेपी सिर्फ उन मुसलिमों के खिलाफ है जो खुद को मुहम्मद गोरी और महमूद गजनी का बंशच मानते हैं